कई घंटों से लगातार पतला दस्त हो रहा है और रुकने का नाम नहीं ले रहा है। जी हाँ फ्रेंड, जिसे loose motion और Diarrhea के नाम से भी जाना जाता है। पतला दस्त को यदि समय रहते ही कंट्रोल नहीं किया गया तो ये काफ़ी खतरनाक साबित हो सकती है। आज जो मैं रेमेडी लेके आई हूँ पूरी तरह से घरेलू है, आपके घर में ही आपकी सभी इंग्रेडिएंट आपको मिल जाएगी। बहुत ही आसान नुस्खा है। इसका इस्तेमाल से आप सिर्फ पाँच मिनट के अंदर आपकी चाहे जितने भी पतले दस्त हो, loose motion हो, चाहे जितनी भी खतरनाक से खतरनाक पतली दस्त हो रही हो, वो एकदम कंट्रोल हो जाएगी। साथ ही यदि उल्टी हुई हो रही हो वो भी कंट्रोल हो जाएगी। पेट में यदि दर्द हो रही है या फिर गुड़गुड़ाहट हो रही है, ये भी बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। Hello everyone, nootan's world DMK आप सबों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करती है। यदि आप मेरे चैनल में नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन जरूर क्लिक कर लें ताकि मेरी आने वाली सभी वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंचे। Loose motion, Diarrhea या फिर पानी की तरह पतला दस्त, ये कोई बीमारी नहीं है। ये एक्चुअली में यदि आप गंदे हाथों से कुछ खा पी ले रहे हैं और या फिर गंदा पानी आप पी लिए हैं, इस वजह से ऐसा होता है। इस वजह से loose motion या फिर पतला दस्त हो जाता है। और दूसरी वजह ये है कि ठंड लगने से, ये ठंड के समय में यदि आपको ठंड लग गई है तो भी loose motion होने की पूरे चांसेस रहती है। गर्मी के समय में यदि आपको लू लग गई है तो भी loose motion होने की चांस बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। पतला दस्त तब ज़्यादा गंभीर रूप ले लेता है जब यह पानी की तरह पतला हो रहा हो और करीब 20 से 30 बार हो गया हो। और इसके साथ ही यदि आपको उल्टी भी हो रही है तो ये और भी ज़्यादा गंभीर रूप ले सकती है, क्योंकि शरीर में पानी की कमी होने लगती है, यानी कि जिसके वजह से डिहाइड्रेशन की प्रॉब्लम आपको आ सकती है। तो आज मैं सभी उपाय यहाँ बताने वाली हूँ कि ये सभी कुछ को कैसे आप ठीक कर सकते हैं।
और तीस
30 मिनट में यदि आपको तीन से ज़्यादा बार loose motion हो गई है, पतला दस्त हो गई है, तो आपको मैं छोटी सी उपाय मैं बता रही हूँ, इसको आप करके आप पाँच मिनट के अंदर चाहे जैसी भी loose motion, पतला दस्त या फिर Diarrhea की शिकायत हो, एकदम कंट्रोल आप कर लेंगे। बस आपको वीडियो को ध्यान से देखना है और पूरी तरह से वीडियो देखिए ताकि आपको पूरा इन्फॉर्मेशन मिले। और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स, अपने फैमिली, अपने चाहने वालों को जो शेयर करें ताकि उन्हें भी इससे फ़ायदा मिले। देखिए फ्रेंड, जैसे पानी की तरह पतला दस्त स्टार्ट होती है, loose motion स्टार्ट होती है, Diarrhea शुरू होती है, तो क्या होता है कि हमारे शरीर में पानी की कमी आने लगती है, जिससे डिहाइड्रेशन की प्रॉब्लम हो जाती है। और डिहाइड्रेशन की प्रॉब्लम को कंट्रोल करने के लिए सबसे आसान उपाय आपको पहले ये करना है कि आपको एक गिलास पानी लेना है और उसमें एक चम्मच चीनी डालनी है और एक चुटकी नमक डालना है और इस घोल को आप पीना है।
पी को।
और ऐसे ही घोल आपको दिन भर में चार, पाँच, छः, सात, आठ बार बना के पीना है। मतलब ज़्यादा से ज़्यादा जितना आप पी सकते हैं। जैसे ही आप इसको पीना स्टार्ट करेंगे आपका loose motion भी कंट्रोल होगा और जो आपको कमजोरी आ रही है वो तुरंत में आपकी कमजोरी आना रुकेगी, यानी आपको ताकत मिलने लगेगा। और दूसरी जो आपको मैं इसकी रेमेडी बताने जा रही हूँ वो रेमेडी है, बहुत ही आसान रेमेडी है फ्रेंड।
आपको कच्चा जीरा लेना है। कच्चा जीरा जो जिसे क्यूमिन सीड भी कहा जाता है, आपके किचन में बहुत ही आसानी से मिल जाएगी। जिसे दाल में तड़का लगाने के लिए हम लोग यूज़ करते हैं ना, वो है जीरा। ये बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है फ्रेंड। इसकी मैं बहुत सारी वीडियो बनाई हुई हूँ, उसमें भी आप देख सकते हैं।
जब भी आपको
पतला दस्त हो या loose motion हो, आपको एक चम्मच कच्चा जीरा चबा के खा जाना है और उसके पीछे आपको पानी पी लेना है। बस कच्चा जीरा एक चम्मच आप चबा के खा लें और तुरंत में आप पानी पी लें और आप देखेंगे पाँच मिनट के अंदर अंदर आपकी सभी तरह की loose motion, चाहे द, पतला दस्त या फिर जिसे आप डायरिया कहते हैं, loose motion कहते हैं, ये एकदम कंट्रोल हो जाएगी, उल्टी भी बंद हो जाएगी, पेट का दर्द ठीक होगा और गुड़गुड़ाहट भी ख़त्म हो जाएगी।
ये इतनी ज़बरदस्त रेमेडी है ना फ्रेंड कि ये आपको एक खुराक में ही ये पतले दस्त को कंट्रोल करने का ताकत रखती है। बहुत ज़्यादा हुआ तो सुबह शाम दो बार आप दो बार ले सकते हैं, इससे ज़्यादा आपको लेने की ज़रूरत पड़ेगी ही नहीं, क्योंकि वो एक खुराक में ही ठीक कर देती है। जीरा काफ़ी गुणकारी होती है, इसे आप आजमा के देखें, आपको हंड्रेड परसेंट इसका रिजल्ट मिलेगा। और loose motion, डायरिया या फिर पतले दस्त के लिए दूसरी रेमेडी जो मैं आपको बताने जा रही हूँ, ये भी आपको एक खुराक में राहत देगी। और इसके लिए आपको आधा कप कच्चा दूध लेना है। ये देखिए, ये है कच्चा दूध, आधा कप ले लिए मैंने। और उसमें आपको नींबू निचोड़ देना है। नींबू जैसे ही आप निचोड़ते हैं, दूध के फटने के पहले ही आपको पी जाना है, क्योंकि जैसे ही आप दूध में नींबू निचोड़ेंगे ना तो दूध फटने वाला स्थिति में आ जाती है। तो दूध फटने के पहले ही आपको तुरंत पी लेना है उसे। बस आप देखेंगे कि आप पाँच मिनट के अंदर अंदर आपका loose motion, पतला दस्त, डायरिया, चाहे जो कुछ भी हुआ हो, एकदम ठीक हो जाएगी। और एक खुराक ही काफ़ी है, इतना ये पावरफुल रेमेडी है। तो दोनों में से यदि आप कोई भी एक रेमेडी यूज़ करते हैं तो आपकी loose motion एकदम कंट्रोल हो जाएगी, पतले दस्त आपकी एकदम कंट्रोल हो जाएगी और फिर दोबारा कभी नहीं होगी। ये हंड्रेड परसेंट रिजल्ट देती है फ्रेंड। ये आजमाया हुआ नुस्खा है, बहुत फ़ायदेमंद है। ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स, अपने फैमिली, अपने चाहने वालों को ज़रूर शेयर करें ताकि उन्हें भी इससे फ़ायदा मिले। और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन जरूर क्लिक कर लें ताकि मेरी आने वाली सभी वीडियो आप तक सबसे पहले। वीडियो को लाइक जरूर करें, अपना प्यार दें ताकि मुझे मोटिवेशन मिले और मैं आपके लिए ऐसी वीडियो लेके आ सकूं।
पहुँच।
Stay safe and stay healthy.